नमस्कार मैंजिगीर चाहां आप देख रहे हैं हमारा राजस्तान नुए छी गंगनर जिले के हिस्टी शीटर हत्याकांड वे हिस्टी शीटर जोर्टन के हत्यारों को दबोचने के लिए एस्पी ने बैठकर लेकर जाज को विस्ताथ श्मिक्षा करते हुए पंकज हत्याकांड की जांज टीमू को किया शामिल आईए देखते हैं रिपोर्ट विनो चोदरी उर्फ जोर्डन की गोलियों से चलनी करते हुए निर्मता पुर्वक हत्या करने वालों को दबोचने के लिए लगी सभी टीमू को आज नेटा से छोंपे गए हैं इसके साथ सादूल सहर मारक पर शे माहें पहले हुए सर्वनकार पंकज सोनी हत्या लूटकांड की जांज में सामिल टीमू को भी अब जोर्डन हत्याकांड की जांज में लगा टीमू में साथ जोड़ दिया गया है दोनों हत्याकान में कुक्यात गेंग स्टार लोरेंस बिशनोई के खास गुर्गे अंकित भादू का नाम सामने आने के कान एस्पी ने ये कदम उठाया है इसे पहले पुलिस कप्तान हारेंदर महावर ने जालडन हत्याकान की जांच टीमों के परभारियों की पुलिस लाइन सभागार में सुकरवार को बेठक लेकर आव तक हुई जांच वे जुटाई के तत्यों की समिक्ष्या की है इस दोरान सभी टीमों ने अव तक जोटाई जानकारियों को भी सांजा कर दिया है इसी बेठक में S.P. ने लालगट जटान सादूल सर हिंदुमल कोट थाना परभारी को बुला कर जांस टीमों के साथ अटेच कर दिया है बताया गया है कि बेठक में जोर्डन हत्यकान को तीन दिन होने के बावजूद आवी तक कोई ठोस कारवाई या परगर्ती नहीं होने पर भी नराज़िये जताई गयी है बेठक के बाद कई टीमों को पंजाव हरियानाग में गेंग स्टारों के गुर्गों की तलास में भेजा गया है सर्वनकार पंकज सोनी की 6 दिसंबर 2017 को बुदर वाली इंट भटे के निकट सरयाम गोलिया मारकर उसका चांदी के जेवरातव नगदी से भरा बेग लूट लिया गया था किस मामले में तीन माइने तक आदी बटालियन से हदिक पुलिस कर्मियों की दरदन भर टीमों ने एडी चोटी का जोर लगा दिया था लेकिन हत्यारों का कोई सुराग नहीं लगा इसी बीच लगबग तीन माए पहले सीतो गुन्यों के नजदीक पेंट्रोल पंप लूट की वार्दात में आरूपितों को पंजाब पुलिस ने पकड़ा तो उन्होंने पुस्तास में पंकस सोनी हत्याकान करना सविकार कर लि जारडन की हत्याका सडियंतर रतने बारे पुलिस की जानकारी दी थी इसके बाद लोनेस विशनोई की तरफ से जारडन को धंकी दिये जाने के बारे में पुलिस को अधिराग तोर पर आवगत करवाय गया था तो पहले पुस्तास में हुए खुलासे की पुस्टी हो गई झाल झाल